आप सभी का स्वागत है। अभी मैं आप सभी को NEET UG BCECE state counselling registration कैसे करते हैं स्टेप बाय स्टेप आप सभी को बताने वाला हूं, ध्यान से समझना है। सबसे पहले गूगल पे सर्च करना है B C E C E board dot Bihar dot G O V dot in. इसका डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, लास्ट में आप सभी डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। अगर आपने फॉर्म अप्लाई कर लिया फिर भी आप सभी को एक बार देख लेना है कहीं आपने कुछ गलती तो नहीं किया है। अगर गलती किया है तो आपको एडिट करने का भी ऑप्शन दिया जाएगा, इसको टेंशन ना लें। तो उसके पास उसके इसके बाद आपको क्या करना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है online application portal of UG MSc 2021। आप सभी को बता दूं कि आपका NEET-UG जो भी स्टेट काउंसलिंग है वो अगर आपको चेक करना है तो आपको यूजी एमएससी इसी नाम से आपको कोई भी नोटिफिकेशन मिलेगा इसके बाद, राइट। इस पे मैंने मैंने क्लिक किया। अब जैसे क्लिक किया यहाँ पे बहुत सारे चीज प्रोस्पेक्टस भी मिल जाएगा और भी आपको यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस दिया गया है। अप्लाई ऑनलाइन पे आपको क्लिक करना है, हमने क्लिक कर दिया। जैसे आप सभी क्लिक करते हैं उसके बाद आप सभी को यहाँ पे राइट साइड में साइन इन न्यू रजिस्ट्रेशन, आपको तो न्यू रजिस्ट्रेशन अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। अगर आपने कर दिया है रजिस्ट्रेशन तो साइन इन करना है। तो मैं न्यू रजिस्ट्रेशन करके आपको बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे हमने न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया, ओपन हो गया। अब देखिए आपको क्या करना है, एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे आ, अपना नीट का रोल नंबर फिल करना है। जब आप सभी यहाँ पे रोल नंबर फिल करेंगे तो ध्यान से यहाँ पे वेरीफाई भी करेंगे आप सभी, और वेरीफाई आप सभी डेट ऑफ बर्थ के साथ करेंगे। यहाँ पे जो भी डेट ऑफ बर्थ आपका ओरिजिनल है सर्टिफिकेट पे, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में नीट का दिया था वहीं फिल करेंगे, ओके करेंगे तो ये वेरीफाई हो जाएगा। जब तक वेरीफाई ना करेंगे तब तक नीचे जो साइन अप का जो वो आइकॉन है वो आपको नहीं मिलेगा, तो इसको वेरीफाई करेंगे। इसके बाद दोबारा यहाँ पे आपको रोल नंबर एंटर करना है। उसके बाद एप्लीकेशन नंबर नीट का ही जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था उस समय एप्लीकेशन नंबर मिला था, आप सब यहाँ पे एंटर करें। उसके बाद आपका ऑल इंडिया नीट का क्या रैंक है वो फिल करें। इसके बाद अपना नाम, तो देखिए नाम में दे रखा है फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। अगर आपका जैसे मेरा नाम ओनिस हुआ तो मैंने यहाँ पे सर्च किया, यहाँ पे A W N I S H, अब ओनिस कुमार मैं लिखता हूँ तो मैं मिडिल जो नेम है वो मैं छोड़ दूंगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट में K U M A R, right, ये हमने कर दिया। और अगर आपका नाम मिडिल में है तो आप सभी मिडिल एंटर कर सकते हैं। जैसे मेरा नाम ओनिस कुमार सिंह हुआ तो अगर ओनिस कुमार सिंह मैं लिखता, ओनिस और मिडिल में कुमार और लास्ट में सिंह लिखता, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। फिर री एंटर आपको अपना नाम यहाँ पे A W N I S H Awnish और लास्ट में Kumar K U M A R, ठीक है, यहाँ पे फिल कर दिया। उसके बाद अपना अपना डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ फिल करना है, री इंटर डेट ऑफ बर्थ दोबारा करना है। इसके बाद आप सभी को यहाँ देखें Are you permanent resident of Bihar, अगर आप हैं तो यस पे क्लिक करें, ठीक है। तो यानी आप एलिजिबल हैं, डोमिसाइल आपका, इसका मतलब डोमिसाइल आपका कहाँ है, स्टेट का है, राइट। ये ध्यान से मैं आपको बता दूं कि अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो कि नेबरिंग किसी स्टेट से वो पढ़ाई किए होंगे लेकिन उनका घर स्टेट में होगा, तो मैं आपको बता दूं एक बात क्लियर कि सपोज कि मैं एग्जांपल, तो अगर आप झारखंड से आपने पढ़ाई किया हुआ है और अगर आप स्टेट, अगर आप बिहार में डोमिसाइल है तो मैं आप बिहार आ, आ, के लिए डोमिसाइल है तो एलिजिबल रहेंगे बिहार के लिए, ध्यान से, ठीक है। अगर आप बिहार का डोमिसाइल है, बिहार में घर है, बिहार में जमीन है, तो आप एलिजिबल हंड्रेड परसेंट हैं, चाहे आप पढ़ाई किसी और ही स्टेट से किए हो लेकिन बिहार से आप एलिजिबल हैं, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, राइट। चलिए, तो आ, क्योंकि अगर आपके पापा के नाम से बिहार में जमीन अगर मतलब अगर आ, थोड़ा सा भी है, यानी आप उस इस डोमिसाइल मतलब आप बिहार के निवासी हैं, क्योंकि बिहार रिकॉर्ड में, गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में आपका है ना, तो हाँ, तो डोमिसाइल आप ये ध्यान से डोमिसाइल आप सभी बनवा लेंगे, ठीक है। खैर इसको लेकर मैं डिटेल में और बता दूंगा, अगर कंफ्यूजन है तो आप, आप सभी मैसेज करें। रिजर्व आप जो भी हैं यहाँ पे फिलअप करें, U R, B C, E B C, S C, S T. U R मैंने फिलअप किया। अब ध्यान से देखेंगे यू आर जब फिलअप करेंगे तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का ऑप्शन नहीं है, तो कोई बात नहीं। यहाँ पे देखें ये सिलेक्ट रेजिडेंस कैटेगरी, तो हमने यहाँ पे यू आर सेलेक्ट किया। तो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है do you claim for economically weaker section, weaker section आपको यहाँ देखें, यहाँ पे आपको यस, अगर ई डब्ल्यू एस से आप बिलोंग करते हैं तो ध्यान से यहाँ पे यस कर देंगे। जैसे ई डब्ल्यू एस पे यस किया आपने, यानी आप सभी जो है ना तो ई डब्ल्यू एस के लिए एलिजिबल हैं। बात समझ में आ गया? मतलब अगर आपके पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे यस करेंगे तो ई डब्ल्यू एस से आपका सिलेक्शन होगा। अगर जनरल कैटेगरी रखना है, अगर यहाँ पे नो करते हैं, क्लेम अगर ई डब्ल्यू एस नो करते हैं तो इसका मतलब आप जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो हमने यस कर दिया, ठीक है। अगर आपकी मैंने मान लो, ठीक है, यस और नो जो भी आप देख लेंगे, आपके पास ई डब्ल्यू एस है तो यस, नहीं है तो नो करेंगे। अगर डिसेबिलिटी कोटा से बिलोंग करते हैं तो यस, अन्यथा नो। अपना ईमेल आईडी यहाँ पे फिलअप करें, आप सभी यहाँ पे ईमेल आईडी फिलअप करें, फिर ईमेल आईडी री एंटर करना है, फिर पासवर्ड यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाएंगे आप सभी। मैं आपको बता दूं सबसे कॉमन पासवर्ड आप बनाए, उसके बाद कंफर्म यहाँ पे पासवर्ड करना है, ठीक है। और अपना मोबाइल नंबर डालना है, फिर re enter mobile number, active mobile number आपको फिलअप करना है। इसके बाद आप सभी को अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पे फिल करना है कंप्लीटली। और इसके बाद एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का नाम देना है, यहाँ पे कोई भी नाम सिलेक्ट करें, जैसे मैंने नाम सेलेक्ट किया what is your favourite movie, तो आप सब यहाँ पे आ, अपना जो भी नाम है आप सब भी यहाँ पे आ, दे सकते हैं। फेवरेट मूवी जो भी आपका है वो दे सकते हैं। मैंने एक्स वाई जेड जो भी दे दिया, ठीक है।
इसके बाद आप सभी को यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करना है, जैसे H I N C A R. तो ध्यान से यहाँ पे अगर स्मॉल एच लिखा है, I small N small C A R, तो अगर कैपिटल में डालेंगे तो ये नहीं लेगा, तो ध्यान से, ठीक है। ये पूरा प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। ये कंप्लीट फिलअप करने के बाद आप सभी को साइन अप का ऑप्शन मिल जाएगा और सबसे ऊपर रोल नंबर जब फिलअप करेंगे उसके बगल में वेरीफाई आपको करना पड़ेगा डेट ऑफ बर्थ के साथ। वो वेरीफाई करेंगे, कंप्लीट डिटेल फिलअप करेंगे, आपको साइन अप का ऑप्शन मिल जाएगा। अब मैं साइन अप करके आपको बताता हूँ। अब जैसे साइन अप करेंगे आपको एक कंफर्म और चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप 100% कंफर्म है कि आपने जो डिटेल दिया है सही है, आपको यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना है। मैंने जैसे कंफर्म पे क्लिक किया, वहां से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंफर्म करने के बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी से आपको कुछ एक्टिवेट करना है। ये मेन पेज पे फिर से आपको दोबारा वा-, वापस आना है और ये वही पेज है जहां से आपने न्यू रजिस्ट्रेशन का पोर्टल ओपन किया था। ये एक्टिवेट योर अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे एक्टिवेट अकाउंट पे हमने क्लिक किया तो ये यूजर नेम और ओटीपी यहाँ से कुछ एक्टिवेट करना है आपका अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे जो यूजर नेम है, ये यूजर नेम आपका जीमेल है, मतलब ईमेल, जो ईमेल आपने रजिस्ट्रेशन में दिया है वही आप ईमेल यहाँ पे डालें। और जो मोबाइल पे ओटीपी गया है, चाहे एक्टिवेशन कोड के नाम से या जो भी आपका गया है, मैं आपको बता दूं आपके मोबाइल पे लिखा होगा कि dear candidate your registration has been successfully completed completed for BCECEB UGMSC 2021 and their verification code is dash, वहां लिखा होगा। यहाँ पे फिल करके सबमिट करना है। सबमिट करते ही आपका एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आप सभी को वापस इसी पेज पे आना है, इस पेज पे। फिर आप सभी को यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है और साइन इन करने के बाद आप यहाँ पे अपना ईमेल फिल करें, जो जिस ईमेल से आपने एक्टिवेट किया है, और जो आपने पासवर्ड बना रखा है उस पासवर्ड को फिल करके आपको फिर से लॉगिन करना है। ये प्रोसेस आपको करने के बाद जैसे आप सभी वहां पे लॉगिन करेंगे, आपने जो रजिस्ट्रेशन किया है वहां पे कंप्लीट यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएगा। इसमें कुछ आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन देना है और इसके बाद आपको upload photo, signature, education information और उसके बाद प्रीव्यू कंप्लीट आपको एक पेज दिखाएगा जो आप चेक कर लेंगे प्रीव्यू। उसके बाद आप सभी को कंफर्म करना है, ठीक है। चलिए आगे प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। इसके बाद आप सभी को नीचे जब आएंगे तो और भी कुछ पर्सनल इंफॉर्मेशन आपको फिलअप करना होगा। यहाँ पे लिखा है कि मार्क द आइडेंटिफिकेशन, कोई भी एक आइडेंटिफिकेशन जो भी होगा आप सभी यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। कोई भी अगर कोई भी एक मार्क जो होता है आपके बॉडी पे कोई कटा वगैरह होगा वहां पे आप सभी यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद आप सभी district code of the institutions of passing और रिपेयरिंग आईएससी, आईएससी किस डिस्ट्रिक्ट से आपने किया है आप सभी यहाँ पे फिलअप कर देंगे, ठीक है। आप जिस भी जहां से भी किए हैं आप फिलअप कर देंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे कि उन्होंने आईएससी किया होगा किसी और स्टेट से, लेकिन डोमिसाइल प्रॉपर बिहार का है, तो जहां से आपने किया। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जब देखेंगे तो कंप्लीटली यहाँ पे आपको ये सब शो करेगा आपका ये बिहार का ही, ठीक है।
तो अगर सपोज कि आपने बिहार में किसी भी डिस्ट्रिक्ट से किया है तो आपको पटना, जहां से भी किया है, हमने पटना फिलअप कर दिया। अगर आपने कहीं बाहर से किया है तो आप अदर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे अदर, ठीक है, अदर यहाँ पे सेलेक्ट आप करेंगे, ठीक है। आपको देख लेना आपको क्या करना है, एक बार आप देख लेंगे, ठीक है। इस क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बिहार के ही आएगा, ठीक है। तो हमने मान लिया हमने पटना ही सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद क्या आप प्राइवेट माइनॉरिटी सीट्स के लिए आप क्लेम करते हैं? अगर क्लेम करना चाहते हैं तो यस, अन्यथा नो करें। उर्दू से पढ़ाई की, अगर आपने उर्दू से पढ़ाई किया, मैट्रिकुलेशन मैट्रिक पास किया तो यस, अन्यथा नो करें आप, ठीक है। अगर आप एनआरई कोटा से हैं तब आप यस, अन्यथा नो करें। मुझे पता है मोस्टली नो ही इसमें करेंगे, ठीक है। ये आप सभी देख लेंगे। ऐसा नहीं है कि अगर अगर आप पढ़ाई कहीं किसी और स्टेट में किया है, डोमिसाइल बिहार का है तो आपका यहाँ पे स्टेट का बेनिफिट नहीं मिलेगा, मिलेगा आपको बिल्कुल, ठीक है, क्योंकि डोमिसाइल इंपॉर्टेंट होता है। परमानेंट एड्रेस आप जहां भी है परमानेंट एड्रेस यहाँ पे आप फिलअप करेंगे, परमानेंट जहां भी होगा। अगर जो परमानेंट है उसी को आप सेम एज कॉरस्पॉन्डिंग में कर देंगे, ठीक है। ये ज्यादा रहेगा, मैं तो सजेस्ट करूंगा कि आप सभी यही कर देंगे, ठीक है। तो आ, इसके बाद ये सब फिल करने के बाद आप सभी सबमिट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो उसके बाद ये सब प्रोसेस करने के बाद आप सभी यहाँ पे अब फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करेंगे। यहाँ पे फोटो अपना अपलोड कीजिएगा और मैं आपको बता दूं जो भी नीट एप्लीकेशन फॉर्म में आपने फोटो अपलोड किया था सेम फोटो आपको अपलोड करना है। अगर आपके पास फोटो नहीं है तो मैं सजेस्ट करूंगा आप सभी क्या करें, अगर मानिए कि आप सभी स्टूडेंट ने जहां पे फोटो आपने खिंचवाया था वहां पे विजिट करें, वो आपको सेम फोटो बना कर दे देंगे, बस आप उनको डेट बता दीजिएगा तो बना सकते हैं, उनके पास रहता है अवेलेबल। या आपके पास कोई फोटो, एक फोटो है तो यहाँ आपको और भी फोटो चाहिए तो एक फोटो है तो आप क्या करेंगे, उस फोटो से मल्टीपल फोटो आप सभी बनवा लेंगे। या एक और मैं रास्ता बताता हूँ, आप सभी के पास एप्लीकेशन फॉर्म पे जो फोटो पेस्ट होगा वो भी करवा सकते हैं। या एक और मैं रास्ता बताता हूँ, अगर नीट जैसे एप्लीकेशन फॉर्म जो डाउनलोड आपने किया था वहां पे कलर्ड फोटोग्राफ्स होता है, उससे भी फोटो निकल जाता है, ये भी करवा सकते हैं आप, ठीक है, बहुत तरीके होते हैं। तो यहाँ पे उसके बाद इंग्लिश सिग्नेचर, यहाँ पे इंग्लिश में सिग्नेचर करके अपलोड करना है और हिंदी में, और साइज आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं काफी लिमिटेड साइज से, तो आप सभी एक बार इसको देख लें। फोटो अपलोड करने के बाद आप सभी को सेव एंड कंटिन्यू करना है। इसके बाद आप सभी को ऑप्शन मिलेगा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको देने हैं, ठीक है। इस एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप सभी को बता दूं कि अपना जो भी स्टैंडर्ड टेंथ है उसका देना है, सब्जेक्ट ब्रांच जो भी आपका, ठीक है, स्कूल कॉलेज नेम देना है, या बोर्ड किस बोर्ड से है, बिहार बोर्ड से है, सीबीएसई बोर्ड से है, और भी कोई बोर्ड से है, किस ईयर आपने पास किया ये देना है, आपने पास या अपीयर्ड जो भी है, पासिंग ईयर आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है, पासिंग ईयर। इसके बाद अपना जो भी परसेंटेज या सीजीपीए आपका जो भी आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद कितने मार्क्स यहाँ पे ऑब्टेंड आपको हुए हैं और इसमें बगल में टोटल मार्क्स कितने हैं वो फिल करना है, ठीक है। इसके बाद अपना क्लास ट्वेल्थ का ऐसे ही आपको फिलअप कर देना है, ये बहुत ईजी प्रोसेस है। इसके बाद आपका इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में कितने मार्क्स हैं वो ध्यान से यहाँ पे सबसे लास्ट वाला जो टोटल मार्क्स है, यहाँ पे टोटल मार्क्स यहाँ पे लिखा है, वो टोटल मार्क्स आप फिल करेंगे। I think hundred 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 ही होगा टोटल मार्क्स। और हंड्रेड में आपने कितने ऑप्टेंड किए वो लिखना है इंग्लिश में, और हंड्रेड में आपने कितने फिजिक्स में केमिस्ट्री बायोलॉजी किया है। इस पे फिलअप करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ये फिलअप करें। एक बात मैं आप सभी को बता दूं कि हो सकता है कि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएं कि यहाँ पे सब्जेक्ट ब्रांच क्या डालना है। क्लास ट्वेल्थ में तो आप साइंस डाल देंगे और टेंथ में क्या डालेंगे, तो मैं आपको बता दूं इसमें ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे ऑल सब्जेक्ट डाल सकते हैं या आप सब ये काम कर सकते हैं, आपने जैसे साइंस है आपके पास, जो भी आपके पास था वो शॉर्ट फॉर्म यहाँ पर लिख सकते हैं, लेकिन सबसे बेहतर रहेगा आप ऑल सब्जेक्ट लिख दें, वो आप सभी का ले लेगा। इसमें कोई आपको प्रॉब्लम की जरूरत नहीं है, आपको टेंशन नहीं लेना है। अगर थोड़ा बहुत यहाँ पे मिस भी होता है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, कोई भी दिक्कत इसकी वजह से नहीं लेना है, ठीक है। तो चलिए आगे, अब मैं यहाँ पे इसको फिलअप करके सबमिट एंड कंटिन्यू करता हूँ। जैसे सेव एंड कंटिन्यू करते हैं प्रॉपर अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देने के बाद आप सभी देखेंगे कि प्रॉपर आपका यहाँ पे जो भी रजिस्ट्रेशन करेंगे प्रॉपर एक प्रीव्यू आपको मिल जाएगा। मतलब अच्छे से आप सभी इसको रीचेक करें जो जो एप्लीकेशन फॉर्म आपने फिलअप किया। इसको रीचेक करने के बाद आप सभी कंफर्म एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके पहले यहाँ पे आई कंफर्म दी अबव पे टिक करके अगर इसमें कुछ गलती लग रहा है तो आपको बैक टू एडिट पे क्लिक करना है। अगर कंफर्म है तो आप सभी कंफर्म एंड सबमिट करेंगे। अब इसके बाद आप सभी कंफर्म करते हैं, उसके बाद यस करते हैं, उसके बाद तो प्रोसीड टू पेमेंट पे आपको करना है। अब आपको करना है पेमेंट, तो प्रोसीड टू पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप सभी स्टूडेंट्स को अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप सभी को ट्वेल्व हंड्रेड लेंगे, बाकी जो भी कैटेगरी आपको यहाँ पे पेमेंट दिख जाएगा अमाउंट, ठीक है। ये पेमेंट अमाउंट अपना जो भी टाइप है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ऑनलाइन ही करेंगे तो ऑनलाइन आपको एक ही प्रोसेस है ऑनलाइन का, credit card, debit card, SBI जो भी है आपके पास। अगर क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है तो मुझे पता है कि मैक्सिमम स्टूडेंट डेबिट कार्ड से करेंगे, मुझे तो सबसे इजी डेबिट कार्ड लगता है, ठीक है। डेबिट कार्ड के क्लिक पे क्लिक करेंगे, जैसे डेबिट कार्ड कार्ड पे आप क्लिक करेंगे इसके बाद आपको दिख जाएगा फोर्टीन रुपीज आपको एक्स्ट्रा लगेगा। इसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करते ही आपको ये प्रॉपर ऑप्शन दिख जाएगा। उसके बाद click here to pay now, अब यहाँ पे क्लिक करके आप सभी को पे करना है। जैसे क्लिक करते हैं इसके बाद आप सभी को यहाँ पे पे करने का ऑप्शन मिलेगा प्रॉपर जो भी अमाउंट है। यहाँ पे देखें, यहाँ पे अब यहाँ पे अपना कार्ड नंबर जो एटीएम कार्ड पे नंबर है उस पे फिल करें, एटीएम कार्ड के एक्सपायरी एक्सपायरी डेट है वो फिल करें, उसके बैक साइड में सीवीवी थ्री अंक का होता है वो पेमेंट करें, कार्ड होल्डर नेम और मेक पेमेंट पे क्लिक करके आप सभी इसको कंफर्म करें। मेक पेमेंट करेंगे, मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी जो बैंक का है वो जाएगा। उसके बाद ओटीपी क्लिक करके पेमेंट कर देंगे सक्सेसफुली, आपके आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप जो भी फिलअप कर रहे हैं, प्रॉपर एप्लीकेशन फॉर्म वो आपको मिल जाएगा, वहां से आप सभी डाउनलोड करके रख लेंगे, ठीक है। बाकी का प्रोसेस जो आगे का है वो मैं आपको बता दूंगा, पहले इतना आप सभी करें। Thank you.